नमस्कार दोस्तो आज हम करने जा रहे हैं Honor 7A का comparison with Realme 1 दोनों ही 3GB variant है और इनकी जो cost है वो है लगबग 9000 रुपीज दोस्तो इस वीडियो में मैं करूँगा speed test और इन दोनों का gaming comparison सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल पो और पाईए mobile technology और automatic दुनिया की latest news, reviews and comparisons दोस्तो Honor 7A में मिलेगा आपको snapdragon 430, octagor processor और adreno 505 GPU Realme 1 में आपको मिलेगा helio p60 with mali g72 GPU तो दोस्तो अगर screen की बात करें तो Honor में मिलेगा आपको 5.7 inch HD plus 18 ratio 9 display और वहीं Realme 1 में आपको मिलेगा 18 ratio 9 का 6 inch का full HD plus display दोस्तो अगर इन दोनों की thickness की बात करें तो Realme 1 जो है वो ज़्यादा थिक है compare to Honor 7 और उसकी जो length है वो भी थोड़ी सी ज़्यादा है Honor 7A से लेकिन ergonomic build की अगर बात करें तो वो 7A की ज़्यादा अच्छी build है क्योंकि वो one-handed use के लिए काफी अच्छा है दोनों का design ही अच्छा है Honor 7A का जो design है वो काफी traditional design है और जो Realme 1 का जो design है वो थोड़ा futuristic है थोड़ा अलग है दोस्तों वही अगर weight का comparison करें तो Honor 7A काफी light है और basically main reason यह है कि उसमें 3000 mAh की बैटरी और वहीं Realme 1 में 3410 mAh की बैटरी है दोनों में ही आपको USB 2.0 ही मिलेगा दोस्तों advantage एक जो Honor 7A का वो है कि इसमें आपको fingerprint scanner मिलेगा लेकिन ऐसा कोई feature fingerprint scanner का Realme 1 में आपको नहीं मिलेगा दोनों ही phones में आपको face unlock का feature मिल जाएगा दोस्तों अगर आप लेना चाहते हैं 7A तो blue color को choose करिएगा और Realme 1 अगर लेना चाहते हैं तो diamond black ज़्यादा अच्छा है दिखने में दोस्तों let's start with the speed test दोनों ही phones को मैं reboot करता हूं और rebooting से ही हम इसका speed test शुरू करेंगे दोनों ही phones को मैंने shutdown कर दिया है अब restart करते हैं 123 क्योंकि दोस्तों Realme 1 का hardware काफी better है powerful है with respect to honor 7A के hardware से तो मुझे लगता है कि Realme 1 पहले boot up हो जाएगा जी हां दोस्तों honor अभी load हो रहा है और वहीं Realme 1 boot up हो चुका है तो इस test में Realme 1 काफी जल्दी boot up हो गया था दोस्तों दोनों ही phones में हम similar apps को चलाके देखेंगे और देखते हैं कि कौन सा phone ज्यादा fast है तो चली शुरू करते हैं 123 तो यहां पे Instagram Realme 1 पहले load हो गई है तो next है Facebook Facebook यहां पे load Realme 1 पे पहले हो गई है तो next हम चेक करते हैं दोस्तों Google Play Store तो प्ले स्टोर आलमोस्त दोनों पर सेम ही speed से load हुआ है तो इस app में तो दोनों ने सेम ही time लिया नेक्स्ट इस YouTube तो YouTube तो यहां ऑनर पे पहले load हुई है विजिस सप्राइजिंग नेक्स्ट है Google Chrome Chrome यहां पर Realme 1 पे पहले load हो गई है नेक्स्ट है दोस्तों Asphalt Nitro यह चोटी से गेम है तो देखते हैं कौन पहले load करता है जो graphic processor है वो भी Realme 1 का ज्यादा अच्छा है तो यहां पर दोस्तों अब देख सकते हैं कि Asphalt Nitro काफी पहले load हो गई थी तो raw power की अगर बात करें तो Honor cannot beat Realme 1 नेक्स्ट जो एप है वो दोस्तों Subway Surfer तो इसे भी हम चेक कर लेते हैं तो यहां पर यह ओपो का game acceleration mode on हो चुका है तो कुछ games के लिए automatically on हो जाता है तो आप देख सकते हैं देख दोस्तों काफी fast इसने game को load कर दिया है और अभी Honor उसे 50% भी नहीं कर पाया था तो आयम रिली इंप्रेस्ट विधी हाडवेर ओफ रियल मी वन तो दोस्तों ओवरॉल रियल मी वन इस फास्टर दिवाइस तो अब हम इसकी रैम अप्टिमाइजिशन भी चेक कर लेते हैं तो इंस्टाग्राम दोनों में ही अभी तक लोड़ड है फेस्बूक भी दोनों ह सेम इस दे केस्ट विध प्ले स्टोर वह भी अभी तक रैम में है यूट्यूब भी लोड़ड ही है क्रोम भी अभी अपनी वह सी स्टेट में है गेम भी वैसे की वैसे ही रैम में है लोड़ड है सब्सर्फर भी दोनों ही फोन्स में अभी लेबल है तो रैम अप्टिमाजेशन आलमोस्स सेम है दोनों ही फोन्स की तो दोस्तों अब हम करेंगे गेमिंग टेस्ट दोने फोन्स का तो पहले आउनर पर हम थोड़ी सी लाइट गेमिंग करके देखते हैं यह एक है जो की अबाउट 40 MB की एक गेम है अचली दोस्तों ऑनर 7a का जो जीपी यू है वो इतना पावरफुल नहीं है तो बड़ी गेम्स को यह स्मूद्ली नहीं रन कर पाएगा तो इसलिए मैंने इस पर बड़ी गेम्स नहीं चलाई थोड़ा सा आउट्डेटर्ड हार्डवेर होने के कारण यह ज्यादा टाइम ले रहा है इसे लोड करने में दोस्तों अभी दख तो गेम्प्ले काफी स्मूध है ग्राफिक्स भी काफी अच्छे ही दिख रहे हैं कंट्रोल्स है जो गाड़ी के वो इतना अच्छा नहीं मुझे महसूस हो रहा तो जो एफेक्ट्स हैं वो काफी अच्छे लग रहे हैं तो दोस्तों नेक्स्ट अब सब्वे सर्फर को चेक करते हैं सब्वे सर्फर कैसे चलती है इस फोन के उपर लोडिंग टाइम इसका काफी ज्यादा है इन कम्पैरिजन तो रियल मी वन करर्स काफी अच्छे हैं डिस्प्ले के डिस्प्ले की कॉलिटी तो काफी अच्छी है और ब्राइटनस भी काफी है सब्वे सर्फर तो काफी स्मूदली इस पे रन कर रही है तो दोस्तों ऑनर्स है वने कैज्वल गेमिंग के लिए तो ठीक है फोन लेकिन अगर आप हाड़कोर गेमर हैं तो यह फोन आपके लिए नहीं है इसके 두 reasons है एक तो यह है कि दोस्तों इसका जो जी पी यू है इसका जो हर्ड़वेर है वो इतना पावफुल नहीं है और बड़ी गेम्स को तो यह अच्छे से नहीं चला पाईगा और second जो reason है वो है दोस्तों इसकी जो बैटरी लाइफ है वो काफी कम है तो दोस्तों अब वही दो गेम हम Realme 1 पे चला के देखें हैं तो पहले Asphalt Nitro को चलाते हैं तो इसमें काफी फटा-फट से ये लोड हो गई है थोड़ा सा गेम प्लेइ इस पे करके देखते हैं दोस्तों गेमिंग के लिए स्मार्टफोन काफी अच्छा है ओनर सेवने से तो काफी बेटर है गेम प्लेइ तो डेफिनिटली होगा भी क्योंकि इसका जो हार्डवेर वो काफी अच्छा है लेटेस्ट हार्डवेर है जीपी यू भी काफी अच्छा है दोस्तों रियल वीमान का हार्डवेर डेफिनिटली कैपेबल है वो बड़ी गेम्स को बड़ी इसानी से चला देता है तो इस वीडियो में मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगा कि अगर वो दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत जाना लंबा हो जाएगा तो गेमिंग पर्फॉर्मेंस के उपर मैं एक डेडिकेटड वीडियो बनाऊंगा रियल मी वन की तो उसे आप देख लेना मेरे चैनल पे उसे देखने के लिए काइनली सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मेरे चैनल को तो चलिए दोस्तों अब सब्सक्राइब को जला के देखते हैं तो जैसे ही मैंने चलाया तो यह ओपो का गेम एक्सलेशन मोड आउन हो गया तो यह कुछ गेम्स के लिए और्टमेटिकली आउन हो जाता है और काफी बूस्ट कर देता है गेमिंग पर्फॉर्मेंस को गेम्प्ले काफी स्मूध है सब्सक्राइब तो दोस्तों आज की कमपैरिजन का जो विनर है वो डेफिनिटली रियल मी वन है तो इसके दो तीन में कारण यह हैं कि इसमें बहतरीन हाडवेर दिया गया है और काफी अच्छी डिस्प्ले दी गई है इसकी दोस्तों इसकी ए को तो दोस्तों आप मेरे से भी बेटर जज्ज हैं तो आप इस कमपैरिजन टेस्ट के बारे में क्या सोचते हैं वो जुरूर पोस्ट करना कमेंट सेक्शन में थैंक यू गाइस पर वाचिंग दा वीडियो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक बटन दबाईए और सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल पर और साथ ही दबाईए बेल बटन ताकि लेटस्ट न्यूज और रव्यूज सबसे पहले आपको मिल सकें थैंक वाचिंग दा वीडियो धन्यवाद